अस्सलाम वालेकुम। आज मुआलजात का एक टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं, warm ama'a। ये बड़ी आंत का वर्म है, सॉरी आज एक टॉपिक पढ़ रहे हैं warm ama'a इंटेराइटिस। ठीक है, अमा की पूरी लंबाई या दराजी में और सारे तबक़ात में इल्तिहाब अमा होना बहुत कम है। कहा जाता है कि जो पूरे अमा में इल्तिहाब होना बहुत कम है। दराजी का मतलब लंबाई, और कह रहा है कि एक तो पूरी दराजी में नहीं होगा, दूसरा पूरे तबक़ात में एक साथ होना नहीं है, तबक़ात। ठीक है, यानी अगर ये सवाल पूछे कि warm ama'a पूरी दराजी में होता है एक साथ या पूरे तबक़ात में होता है एक साथ, तो अमूमन ऐसा नहीं होता है। ठीक है, लेकिन कह रहा है कि अगर आंतों में ग़िशा मुखाती का वर्म जो है वो हो, जो कि उसमें कसीर वकू है, उसके ग़िशा मुखाती का वर्म, यानी इसका जो लेयर्स है इसमें जो सबसे अंदरूनी लेयर है वो क्या है, ग़िशा मुखाती है। ठीक है, तो इस ग़िशा मुखाती में वर्म होना कसीरुल वकू है, कसीरुल वकू है। तो ये तो क्लियर हो गया कि अमा में पूरी लंबाई में एक साथ वर्म नहीं होगा या पूरे तबक़ात में एक साथ वर्म नहीं होगा, लेकिन इसका जो सिर्फ म्यूकस मेम्ब्रेन है, जो ग़िशा मुखाती है, उसमें जो वर्म होता है वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है। आगे लिखा है खासकर बच्चों में दांत निकलने के ज़माने में जब अमा की ग़िशा मुखाती अमूमन सुर्ख हो जाती है, तो बच्चों में ये हुआ करता है और ग़िशा मुखाती सुर्ख हो, हो जाती है और बार बार स्टूल होता है। ठीक है, छोटा सा टॉपिक इसमें जो इस टॉपिक में जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी, थी वो इतना ही है। इसके बाद है जो बहुत इम्पोर्टेंट है warm ज़ायदा और, warm ज़ायदा और। वर्म के माने
इन्फ्लामेशन।
इन्फ्लामेशन, ज़ायद का मतलब क्या है,
ज़्यादा
हाँ एक्स्ट्रा या प्रोसेस या कोई उभार, एक कोई चीज़ जो एक्सटर्नली निकला हुआ हो। और के माने
और
हम्म और के माने
कज होता कज।
क्वेश्चन पूछा हुआ है इसलिए बताइए, आप लोग बताइए। नहीं फंस गया इसका मतलब।
अरे
<laughs> क्वेश्चन फंस गया।
हम तो नहीं किए, चलो मेरा
<laughs> हाँ, और के बारे में बताया सीकम। ये सवाल ये हम लोग शुरू में जब एनाटॉमी पढ़े थे इसका, तो वहाँ पर हम बताए थे कि और किसको बोलते हैं, सीकम का नाम क्या है, है ना, फिर जो असेंडिंग कोलन का नाम क्या है, ट्रांसवर्स कोलन का नाम क्या है, तो वहाँ पर बताए थे, तो याद रखना चाहिए था। तो और का मतलब सीकम होता है और लोग इसी को अपेंडिक्स अपेंडिक्स लिख देते हैं या मान लेते हैं, और वर्म लगा दिया तो बोल देंगे Appendicitis हो गया।
तो टॉपिक देखे तो हमको लगा अपेंडिक्स।
ठीक है, तो ये सीकम का एक उभार है या वहाँ से निकलने वाला कोई ज़वायद है जिसमें अगर इन्फ्लामेशन होता है तो उसको हम लोग वर्म ज़ायदा और कहेंगे। ठीक है, और आगे लिखा है कि इसको वर्म खरातीन भी कहते हैं, वर्म खरातीन। और एक नाम है वर्म ज़ायदा दूधिया भी कहते हैं, वर्म ज़ायदा दूधिया। ऐसा क्यों? खरातीन किसको बोलते हैं? केचुआ को, है ना, अर्थवर्म को, अर्थवर्म को खरातीन बोलते हैं। दूधिया भी किसको बोलते हैं? कीड़े को बोलते हैं, कीड़े को दूधिया बोलते हैं, जो मतलब इस तरह से रेंग रेंग के आगे बढ़ता है, है ना, छोटे छोटे कीड़े, उसको दूधिया बोलते हैं। ठीक है, तो इसी चूँकि इसकी जो मुशाबहत है, इसकी जो शक्ल है अपेंडिक्स की, मान लीजिए ये सीकम है, तो यहाँ पर इस तरह से वो कीड़े की तरह निकला हुआ होता है, तो इसी निस्बत से इसको खरातीन के नाम से भी जाना जाता है, इसको ज़वायद दूधिया के नाम से भी जाना जाता है। और इसमें होने वाले वर्म को हम लोग वर्म ज़ायदा और भी बोलते हैं, वर्म खरातीन भी बोलते हैं और वर्म दूधिया भी बोलते हैं। क्लियर है? नहीं दिया है उसके लिए। चलिए, माहियत के लिहाज से वर्म ज़ायदा और की दो किस्में हैं, एक तो वर्म नज़ली, दूसरा वर्म मुतक़र्रा। वर्म नज़ली दो किस्में, यानी अगर इसकी टाइप बोला जाए तो दो टाइप के होंगे, एक वर्म नज़ली, दूसरा वर्म मुतक़र्रा। मुतक़र्रा का मतलब अल्सरेटिव टाइप, अल्सरेटिव। और नज़ली का मतलब यहाँ पर कुछ मतलब कि मादा गिरता है जिसकी वजह से मतलब कि वहाँ पे इन्फ्लामेशन होता है, यानी इस जगह पर इसमें अगर कोई मादा यहाँ पे गिरता है, ठीक है, और उसके जमा होने की वजह से वर्म हो तो उसको वर्म नज़ली बोलेंगे। ठीक है, तो ये दो किस्म है वर्म ज़ायदा औरिया की। आगे लिखा है वर्म मुतक़र्रा में करहा मौजूद होता है, पीप पाए जाते हैं और ये ख़तरनाक सूरत इख्तियार कर लेता है। ये आप लोग मॉडर्न में पढ़े होंगे कि इसका जो कॉम्प्लिकेशन है, अगर इसमें पस जमा हो जाए, वो फट जाए तो फिर वो क्या होता है, पेरिटोनाइटिस हो जाता है और भी मतलब कि वो इन्फेक्शन जहाँ जहाँ फैलेगा वहाँ पे इन्फेक्शन पैदा करेगा। यहाँ पे वही कह रहा है कि जब उसमें पीप पाए जाते हैं तब ये ख़तरनाक सूरत इख्तियार कर लेता है, यानी कुछ भी हो सकता है, अगर वो बस्ट कर जाएगा तो कॉम्प्लिकेशंस बहुत सारे होने लगेंगे। आगे लिखा है वर्म मुतक़र्रा में जब सिफाक के अंदर तस्कीब या तसक्कुब वाक़ होता है तो इस वक्त वही अलामत नुमाया होती है जो सदमा की हालत में हुआ करती है। सदमा माने सदमा माने शॉक, सदमा माने शॉक। यहाँ पे कौन सा शॉक होगा? वर्म मुतक़र्रा यानी अल्सरेटिव टाइप के इन्फ्लामेशन में जब सिफाक के अंदर, सिफाक मतलब पेरिटोनियम के अंदर तसक्कुब वाक़ होता है, तसक्कुब माने छेद हो जाता है, ठीक है, तो इस वक्त वही अलामत नुमा होती है जो कि सदमा के हालत में हुआ करती है। बेसिकली ये कहना ये चाह रहा है कि इसमें अपेंडिक्स में जब इन्फ्लामेशन हुआ है और इसमें पस बन गया है, ठीक है, और ये पस यहाँ से फट करके बाहर निकल गया है, कहाँ निकल गया है? पेरिटोनियम के एरिया में, ठीक है। तब कह रहा है कि ऐसी सूरत में वही हालत नुमाया होती है, यानी सिम्टम जो बॉडी पे आता है वो एक शॉक के जैसा, कैसा शॉक? बेसिकली वो सेप्टिक शॉक होगा, ठीक है, तो वो हालत नुमाया होती है। अवारिज़ भी लिख रहा है, इसके अवारिज़ वर्म असलुल उज़्न, क्या क्या अवारिज़ हो सकते हैं? वर्म असलुल उज़्न माने बोलिए वर्म अगदी दोष, नासूर, इसमें हार भी लगा हुआ है, नासूर, असलुल उज़्न हम्म मम्स, कान के जड़ का वर्म, कान के जड़ में जो गुद्दा है, गुद्दा लुआब का एक गुद्दा है, सलाइवरी ग्लैंड का एक पार्ट है, वो उसको क्या नाम है? पैरोटिड ग्लैंड, उसमें इन्फ्लामेशन होगा, उसको हम लोग पैरोटाइडाइटिस भी बोलते हैं, पैरोटाइडाइटिस, ठीक है। तो ये कम्युनिकेशन ये है। वर्म अगदी डूस क्या है? ये बेसिकली क्या है? वर्म अगदी डूस क्या है? सेम यहाँ से टेस्टिस से जब ये निकलता है, इस एरिया को क्या बोलते हैं? इस यहाँ से यहाँ तक को एपिडिडाइमिस, ठीक है। एपिडिडाइमिस जो है यहाँ से यहाँ तक ये इसका हेड हो गया, इसकी बॉडी हो गई और इसका टेल हो गया। इसका हेड, बॉडी और टेल एपिडिडाइमिस होता है, एपिडिडाइमिस, ठीक है। इसको हम लोग अगदीदूस बोलते हैं। इसमें वर्म हो जाएगा तो वर्म अगदीदूस, अगदीदूस बोलेंगे, ठीक है। और उसके बाद नासूर भी होने का चांस है। तो ये सब उसके अवारिज़ में से हैं। जो चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट है वो इसका नाम, जो आपको एग्ज़ाम के लिए याद रखना है पीजी के लिए, वो है इसका नाम वर्म ज़ायदा और Appendicitis को बोलते हैं, इसको वर्म खरातीन भी बोलते हैं, इसको वर्म ज़ायदा दूधिया भी बोलते हैं, ठीक है। और इसकी कौन सा, कौन सी किस्म ज़्यादा ख़तरनाक है, वो है मुतक़र्रा वाली। एक तो नज़ली किस्म है और एक मुतक़र्रा भी है। तो मुतक़र्रा वाली जो है वो ज़्यादा ख़तरनाक है क्योंकि उससे उसमें पस बनता है और पस जो है अगर पेरिटोनियम में डिस्चार्ज हो जाए तो वो कॉम्प्लिकेशन पैदा करता है। चलिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो कब्ज़। कब्ज़, Constipation बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इसके जो नाम लिखे हैं इतने सारे लिखे हैं कि उसमें से सवाल अक्सर पीजी में आया हुआ है, ठीक है। क्या क्या नाम लिखा है? है, हे स्वाद रे हसर, ठीक है, ये पूछा हुआ है एग्ज़ाम में। इनमें से कौन सा कब्ज़ है या हसर के माने क्या है, ये सवाल पूछा हुआ है, ठीक है। पिन पॉइंट मुतरादिफ नाम याद रखिए, सवाल का जवाब दीजिए, बहुत आसान है। एहतिबास बतन, एहतिबास, एहतिबासुल बतन, ठीक है। उसके बाद लिखते लिखता है इसको एहतिबासुत तबीया, एहतिबासुत तबीया, ठीक है। उसको एतकालुल बतन भी बोलते हैं, एतकालुल बतन, और एतकालुत तबीया भी बोलते हैं, एतकालुत तबीया। अरबी जिसको आता होगा उसको इसके माने याद होंगे। और आगे इमसाकुल बतन भी बोलते हैं, इमसाकुल बतन। और नाम है, और क्या है, नहीं इतना नाम है। तो एक चीज़ का अगर इतना सारा नाम दिया हुआ है तो जाहिर बात है इसे सवाल बनता है, ठीक है। एहतिबासुल बतन, एहतिबासुत तबिया, एतकालुल बतन, एतकालुत तबिया, ठीक है। और हसर और इमसाक, इमसाकुल बतन, ये सब जो है एक ही चीज़ का नाम है, वो है Constipation. इन उर्दू में हम लोग उसको कब्ज़ के नाम से जानते हैं, कॉमन लफ्ज़ में हम लोग कब्ज़ बोलते हैं। बतन का मतलब तो हाँ पेट होगा, या बतन आप लोग उसमें भी पढ़े हैं, कल में भी कोई भी जो कैविटी है जिसके अंदर कोई मतलब चीज़ रह रही है वो बतन कहलाता है। जैसे वेंट्रिकल को हम लोग बतन बोलते हैं, ठीक है। और उसी तरह से पेट को भी बतन कहा गया है।
तो वहाँ पर एहतिबास हो रहा है, रुकावट हो रही है, है ना, मादा फुजलात उसमें रुक जा रहा है। आगे लिखा है कब्ज़ के माने पकड़ या गिरफ्त के हैं। सवाल अगर पूछा कि कब्ज़ के माने क्या हैं, कब्ज़ के माने अगर पूछा तो क्या है, पकड़ के, पकड़ या गिरफ्त। क्या हुआ है सवाल यहीं से पूछा जाता है, ठीक है, जो लिखा है यहाँ से पूछा जाएगा सवाल, पॉसिबली जो भी सवाल सवाल बनती है अमूमन इससे बनती है कि इसमें क्या लिखा है। साफ तौर से लिखा है कब्ज़ के माने, कब्ज़ के माने पकड़ या गिरफ्त के हैं। अगर कहीं पूरे कब्ज़ माने Constipation के हैं, अगर ये भी ऑप्शन हो सकता है, ठीक है, तो ऑप्शन को देखिएगा उसके हिसाब से जवाब दे रहा है। अगर ये दिया हुआ है पकड़ या गिरफ्त के, इसका, इसका मतलब है कि जो एग्जामिनर है आपसे यही जानना चाह रहा है कि आप ये वाला जवाब दे रहे हैं कि नहीं, ठीक है। वो तो अल्टरनेट नाम है, इंग्लिश में हम Constipation बोलते हैं, लेकिन माने का मतलब हुआ कि उसी लैंग्वेज में उस इस तरह के क्या माने हैं, ठीक है, जिसका तर्जमा अरबी में इमसाक के हैं, उसी गिरफ्त को अरबी में इमसाक लिखा है। इस मर्ज़ में बराज को आते अपनी गिरफ्त में लिए रहती हैं, इसलिए इसका ये नाम रखा गया है, ठीक है। मुमसिक बखील को कहते हैं, जो क्या करता है, माल को पकड़ता है और कम खर्च करता है, उसी से इमसाक बना है। और बॉडी में हमारे और भी जगह अगर इमसाक होता है, हर जगह यही मतलब होता है कि वो चीज़ वहाँ पर रुकी हुई है या पकड़, किसी के ज़रिए पकड़ करके रखी हुई है, ठीक है। लेकिन अगर मुमसिक के माने पूछे, मुमसिक के माने पूछे तो बखील के ही होंगे, यही लिखाना, लिखना होगा। बखील जो बखालत करते हैं, जो खर्च करने में मतलब के खुले दिल से खर्च नहीं करते हैं, है ना, माल पकड़ते हैं, उसको बखील बोलते हैं, तो वो मुमसिक के माने हैं, ठीक है। और इसी की वजह से चूँकि ये माल को पकड़ के रखता है, मुमसिक बोलते हैं, इसी की निस्बत से कब्ज़ को भी इमसाक, यहाँ पर इमसाकुल बतन, इमसाक लिखा हुआ है, है ना, इमसाकुल बतन, ठीक है। बांधने और रोकने के हैं, इंतकालुल बतन और इंतकालुल तबिया जो कहा गया है यहाँ पर उसी को मतलब कि इस्तेमाल किया गया है कि किसी भी चीज़ को बतन में क्या किया, बांध करके रखा गया। अच्छा, उससे तबिया का क्या मतलब है? तबिया चूँकि जब भी Constipation अगर किसी को होगा तो पूरी तबीयत बोझिल रहती है, है ना, तो इसी निस्बत से यहाँ पर एतबार तबिया भी लिखा हुआ है और इंतकाल तबिया भी लिखा हुआ है, ठीक है। तबीयत ही पूरी बोझिल रहती है और जो आदमी जब फरागत के बाद जो फ्री महसूस करता है ऐसा नहीं होता, इसलिए बाकी इस्तिलाह में बराज को, तो अच्छा यहाँ पे दूसरा माने भी लिखा गया है, तबिया के माने बराज के भी लिया गया है।
तबिया के माने बराज के भी लिखा गया है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि यहाँ पर तबिया से मुराद क्या है। एतकाल एतकाल तबिया या एहतबास तबिया में तबिया के माने क्या है, ठीक है। लिखा तबिया अतिब्बा की इस्तिलाह में बराज को कहते हैं। तो इसी निस्बत से यहाँ पर लिखा गया कि एहतबास हुआ है, यानी रोका गया है किसी को, बराज को, यहाँ पकड़ हुआ है किसका, बराज का। इस निस्बत से यहाँ पर एतकाल तबिया या एहतबास तबिया लिखा है। बराज एक फुजला है जो मैदा और अमा के अमल हज़म व जज़्ब के बाद बाकी बच रहता है और इसमें तग़ज़िया की सलाहियत नहीं रहती। तग़ज़िया की सलाहियत नहीं रहने रहने का मतलब क्या हुआ कि उसमें जो न्यूट्रिशन था वो सब एब्जॉर्ब हो गया। कहाँ जज़्ब हो गया? इंटेस्टाइन के ज़रिए से वो चला गया जज़्ब होकर के लीवर में, ठीक है। और जज़्ब होने के बाद जो चीज़ बचा है वो फुजला है, इसलिए करा है कि इसमें अब तग़ज़िया की सलाहियत नहीं रहती, ये वेस्ट मैटर है, बॉडी से बाहर निकलना है। अच्छा, पसीना, आंसू, दूध वगैरह भी एक फुजला है, लेकिन मुतलक़न फुजला बराज को ही कहते हैं। मतलब कहने का ये क्या है, अगर कहीं पर फुजला कहा जाए, जिस्म का फुजला कहा जाए तो उसका मतलब बराज ही होगा। हालांकि और भी फुजलात हैं जिस्म से निकलते हैं, आंसू भी फुजलात है, पसीना भी फुजलात है, दूध। अच्छा, यहाँ पे पेशाब का, बोल का जिक्र नहीं किया गया है, वो भी फुजला है।
पसीना, आंसू, दूध वगैरह भी।
हाँ, लेकिन मुतलक़न फुजलात अगर कहा जाए तो वो अगर बोले कि जिस्म से फुजलात नहीं निकल रहा है, कोई अगर ये बोले तो उसका ये मतलब नहीं कि पसीना नहीं निकल रहा, ये नहीं मुराद लिया जाएगा, उससे मुराद लिया जाएगा कि बराज नहीं निकल रहा है। क्लियर है? मैदा को उम्मुल अमराज कहा जाता है, ये तो हम सब लोग जानते हैं, इसलिए ये सवाल नहीं पूछेगा। मैदा को इतना भी कॉमन सवाल नहीं पूछेगा जो कि आम इंसान जानता है, उम्मुल अमराज कहते हैं। अच्छा, ये सवाल, अच्छा ये बताइए, अबुल अमराज किसको बोलते हैं? उम्मुल अमराज माने मतलब मर्ज़ों की माँ, है ना। अबुल अमराज, हाँ, अबुल अमराज किसे बोलते हैं?
मर्ज के बाद।
हाँ, तो कौन सी डिजीज़ है जिसको, ये तो हो ही गया ना मैदा को। हाँ, अब बताइए, तमाम मर्ज़ को, बहुत सारे मर्ज़ को पैदा करने वाला जो है वो मैदा है। मैदे से बहुत सारा मर्ज़ पैदा होता है, लेकिन अबुल अमराज कौन सा है, किसको बोलते हैं? वो है नज़ला। नज़ला को अबुल अमराज कहते हैं।
ये बहुत सारे मर्ज़ का बाप है, ये भी जनक है, है ना। नज़ला से पेट भी ख़राब हो सकता है, पेट ख़राब हो सकता है, है नज़ला से तनफ़ुस, तनफ़ुस, अमराज तनफ़ुस हो सकता है, होता ही है, है ना। और इसी से वजल मुफासिल हो सकता है। ये तीन चीज़ बहुत कॉमन है। इसके अलावा जब ये चीज़ ख़राब होगी तो और भी कई सारे कॉम्प्लिकेशन डेवलप होंगे, इसलिए इसको अबुल अमराज कहते हैं। ऐसा हम कहाँ लिखा है, साबिर मुल्तानी साहब की किताब है तहक़ीक़ात कुल्लियात, उसमें ये लिखा है कि वहाँ जो मतलब कि नज़ला है ये अबुल अमराज कहलाता है। मैं अच्छा आगे लिखा है, बुक़रात का कौल है कि जिस तरह अजाबत का नर्म होना बुरा है इसी तरह इसका सख्त होना भी, लेकिन नरमी सख्ती से बेहतर है। तो ये लाइन भी इम्पोर्टेंट है कि किसने कहा ये लाइन, अजाबत का नर्म होने से मुराद ये नहीं है कि नॉर्मल हो रहा है, मतलब इसहाल, नर्म होने का मतलब क्या है, इसहाल होना, ठीक है। नर्म होने से यहाँ पर क्या है मुराद, इसहाल होना, क्योंकि नॉर्मल होना तो, तो नॉर्मल सी बात है, है ना, उससे कोई दिक्कत नहीं है बॉडी में। लेकिन अजाबत का सख्त होना, सख्त होना जिसको हम लोग कब्ज़ बोलेंगे, कहा कि दोनों बुरा है, लेकिन बुकरात ने कहा कि दोनों बुरा है, अलबत्ता कब्ज़ जो है वो ज़्यादा बुरा है, ज़्यादा बुरा है। ऐसा किसने कहा, बुकरात ने कहा। तो ये याद रखने वाली चीज़ है कि बुकरात ने इसहाल और कब्ज़ में से किसको ज़्यादा बुरा कहा है, ठीक है, वो कब्ज़ है। इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, कोई मादा है वो जिस्म से बाहर निकल रहा है तेज़ी से, वाटर लॉस होगा ना, बहुत ज़्यादा नुकसान क्या होगा, बॉडी का वाटर लॉस होगा, डिहाइड्रेशन होगा। इसमें क्या होगा, और ये अचानक होता है इसलिए दिक्कत होती है। इसमें क्या होगा कि फुजलात रुकते हैं बॉडी में, जब फुजलात बॉडी में रुकते हैं तो ये बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि फुजलात जो है वो अब उसमें तो कोई न्यूट्रिशन पावर नहीं है, जब तक रुका रहेगा वो सड़ान पैदा करेगा और उसके दफन से क्या होगा, जिसको नुकसान पहुंचता है, ठीक है। और ये अलग अलग तरह के मर्ज़ पैदा करता है, खाने का जी नहीं चाहेगा, फिर उसके बाद अलग वॉमिटिंग की टेंडेंसी होगी, पेट दर्द होगा, कई सारी दिक्कत पैदा हो सकती है। इसलिए इसने कहा कि कब्ज़ जो है वो नर्म होने के बजाय ज़्यादा बुरा माना जाता है, ऐसा बुकरात का कौल है। दो चीज़ है, एक तो एक किसी एक तो एक किसी की हैबिचुअल Constipation है, ठीक है, तो, तो उसको आदत सी हो गई है, दो तीन दिन पड़ा हुआ है अपना, उसको हाँ, लेकिन दिक्कत तो होती है, बट उतना ज़्यादा लोड नहीं लगता जितना कि जिसको रोज़ाना मतलब कि फ़ारिग होने की आदत हो तो उतना उसको असर नहीं पड़ता है।
खाना तो खाते नहीं है। हम्म।
ठीक है। दूसरा कि कुछ लोगों का खान पान जैसे वेस्टर्न जैसा अगर है तो उसमें फुलाद कम बनते हैं। जैसे आप अगर रफेज कम लेंगे तो ज़ाहिर बात है फुलाद कम बनेंगे, ठीक है। तो जितना अगर अगर आप सिर्फ चीनी खाइए तो क्या होगा, क्या फुला बनेगा, वो सब अब्जॉर्ब हो जाएगा बॉडी में। तो इस तरह की चीज़ें अगर आप खाते हैं तो फुलाद नहीं बनेंगे। जब फुलाद कम बनेंगे तो ज़ाहिर बात है कि वो Constipation होगा। इसलिए कहा जाता है हमारे यहाँ रफेज ज़्यादा इस्तेमाल करने के लिए। रफेज इस्तेमाल करने से बल्क बनेगा, बल्क स्टूल पास होगा तो नरम भी रहेगा और रोज़ाना इजाबत फारिग होगा, ठीक है, इसलिए कहा गया। कब्ज़ की तीन शक्लें बताई गई हैं। कब्ज़ की तीन शक्लें हैं। क्या बताया? पहला बताया वक्त मुताद पर अजाबत करना होना, यानी इसमें ताख़ीर होना, यानी पहला लिखा वक्त मुताद पर अजाबत का न होना। अच्छा, दूसरा क्या बताया कि अजाबत की मिकदार का तबई मिकदार से कम होना, अजाबत की मिकदार का कम हो जाना। और तीसरा बताया कि अजाबत का सहूलत से न होना, यानी अजाबत के लिए ज़्यादा ऐंगना ज़ोर लगाना, अजाबत का सहूलत से न होना, ठीक है। ये तीन अलग अलग सूरतें हैं। वक्त मुताद पर ना होना, यानी अगर किसी को रोज़ाना सुबह में मतलब कि अजाबत से फारिग होने की आदत है और सुबह में नहीं हुआ तो उसको फील होगा कि कब्ज़ हो गया है ना, वो दिन भर परेशान रहेगा। अच्छा, अजाबत की मिकदार का कम होना, अगर किसी को मतलब कि बल्क में कमी आ जाए, ठीक है, थोड़ा सा स्टूल पास हो तो उसको भी बोला ना कि आज बहुत फ्री महसूस नहीं कर रहे हैं, ठीक है, पखाना खुलासा नहीं हुआ, ऐसे बोल रहे हैं पखाना खुलासा नहीं हुआ, तो ऐसी सूरत में वो भी एक कब्ज़ की सूरत है। तीसरा के सहूलत से ना होना, यानी प्रेशर लगाना, कि मतलब उसके अजाबत क्लियर नहीं हो रहा और उसके लिए बार बार उसको प्रेशर लगाना पड़ता है, तो ये भी एक कब्ज़ की सूरत है। तो पे नहीं होगा, इससे भी नुकसान है, अजाबत की मिकदार कम होगी, उसको बार बार जाना पड़ेगा फारिग होने के लिए। एक बार में बोलते हैं ना, कई लोग बोलते हैं कि एक बार फारिग नहीं होते, दो बार तीन बार जाना पड़ता है, ठीक है, तो वह भी नुकसानदेह है। और अजाबत का सहूलत से ना होना, यानी प्रेशर लगाने से भी नुकसानदेह क्या है कि धीरे धीरे ऐसे मरीज़ों में भी बवासीर की शिकायत होने लगती है या फिर प्रोलैप्स ऑफ मतलब कि रेक्टम वगैरह होने लगता है। तो ये सारी सूरतें जो है वो नुकसानदेह हैं। और अगर कब्ज़ की शक्ल पूछे, तीनों पूछे कि तीनों में से कौन की कौन सी कब्ज़ की शक्ल है, तो ऑल आंसर होगा, है ना। अगर वक्त पे ना हो तो भी कब्ज़ है, अगर कम मिकदार में हो तो भी कब्ज़ है, अगर आसानी से ना हो तो भी कब्ज़ है, ठीक है। कब्ज़ दायमी की दो सूरतें हैं।
क़ब्ज़ दायमी की दो सूरतें हैं, यानी क्रोनिक Constipation, क्रोनिक Constipation की दो सूरतें हैं। एक सूरत क्या बताई है कि आर्जी जो कि किसी इत्तफाकी सबब का नतीजा हो। क़ब्ज़ दायमी की दो सूरतें हैं, एक है आर्जी, आर्जी जिसको इत्तफाकी भी बोलते हैं, इत्तफाकी, ठीक है, जो कि किसी इत्तफाकी वजह से हो जाए, और दूसरा है दायमी, ठीक है, या एतबारी, जिसमें हमेशा अक्सर क़ब्ज़ होता है, जिसको एतबारी भी बोलते हैं, में हमेशा क़ब्ज़ रहता है। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं क़ब्ज़ की सूरतें, अगर दायमी क़ब्ज़ की दो सूरतें पूछे तो दो बताना है, किताब में ऐसे लिखा हुआ है। हालांकि मुझे डाउट हो रहा है कि ऑलरेडी यहाँ पे दायमी कह दिया तो उसकी दो सूरतें क्या होगी। बेसिकली क़ब्ज़ की सूरतें होनी चाहिए, आर्जी या दायमी। आर्जी जो होता है वो कभी कभी होता है किसी किसी को कि भाई आज हो सकता है कि सुबह में उठे और ऐसे काम में बिज़ी हो गए कि फारिग नहीं हो पाए, तो फिर दिन भर मतलब कि स्टूल मोशन नहीं आया, ऐसा पॉसिबिलिटी है। तो ये आर्जी वाला है, ठीक है। और दायमी वाला कि उसको हैबिचुअल है, वो मतलब कि हमेशा क़ब्ज़ रहता ही है। तो ये बेसिकली क़ब्ज़ की सूरतें होनी चाहिए, लेकिन आपकी किताब में ऐसे ही लिखा हुआ है, मैंने ऐसे ही बता दिया आपको। और हो सकता है कि सवाल अगर ऐसे ही पूछे कि क़ब्ज़ दायमी की कितनी सूरतें हैं, अगर ये पूछ देता है तो आपको यही जवाब देना है, ठीक है। लेकिन हो सकता है कि एग्जामिनर अगर आप ऐसे पूछेंगे दायमी हटा करके क़ब्ज़ की कितनी सूरतें हैं, तो भी आप उसको ये दो लिखिएगा, ठीक है। आपको बेसिकली ये याद रखना है कि दायमी और आर्जी, ठीक है। चलिए आगे है, क़ब्ज़ का कसीर वकू सबब तसाहिली व तगाफुल है कि जब कोई बराज़ की हाजत को बार बार लौटता है, बार बार टालता हो, तो फिर उसका एहसास जाता रहता है। आप लोग पढ़े होंगे फिजियोलॉजी में कि नॉर्मल पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जो होता है, है ना, उसके अलावा भी बराज को पास करने के लिए एक अलग से मूवमेंट होता है, है ना। वो मूवमेंट चौबीस घंटे में दो बार, किसी को एक बार, किसी को दो बार, किसी को तीन बार होता है, है ना। और उसी पेरिस्टाल्टिक, उसी मूवमेंट की वजह से स्टूल पास होता है। वो जब वो प्रेशर आता है तो उसकी वजह से स्टूल पास होता है। अच्छा, किसी बच, अमूनी बच्चे में होता है ये जो, ये जो लाइन लिखा हुआ है कि तसाहिली और तगाफुल की वजह से है, फील हो रहा है बट बच्चा खेलने में मगन है, खेल रहा है, तो ऐसी सूरत में वो मतलब कि नहीं गया सही जगह पर, तो फिर क्या हुआ कि भूल गया, और ये जो प्रेशर आया था वो प्रेशर गायब हो गया। अब फिर वो प्रेशर नहीं बनेगा, जब प्रेशर बनेगा तब जा कर के वो मोशन फिर से होगा उसको। तो अगर ऐसा बार बार करेगा तो फिर उसको Constipation की आदत सी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये क़ब्ज़ वाली टॉपिक ख़त्म हो गई। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से इसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, कई सारे नाम हैं, ठीक है। और बुकरात ने क्या कहा है कब्ज़ के ताल्लुक से, वो इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। कब्ज़ की शक्ल कितनी है, तीन अलग अलग जो सूरतें बताई हैं तीनों कब्ज़ है। उसकी मिकदार का कम होना वो भी कब्ज़ है, उसका वक्त पर ना होना वो भी कब्ज़ है, और सहूलत से ना होना वो भी कब्ज़ है। तो तीन अलग अलग सूरतें हैं, ये ऐसे सवाल पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा, तबिया के माने बराज बताया गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर याद रखने वाली चीज़ है। और बराज जो है वो मतलब कि जिसमें इस हाल के बनिस्बत ज़्यादा नुकसानदेह है, ये भी बता, ये भी मतलब कि एक इंपॉर्टेंट है। मैदा को उम्मुल अमराज कहा गया, यहाँ पर ये भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, कब्ज़ के माने क्या है, पकड़ या गिरफ्त, ये भी मतलब कि याद रखने वाली वाली चीज़ है। इमसाक मुमसी किसको बोलते हैं, बखील को बोलते हैं, ये भी याद रखने वाली चीज़ है। तो ये सब कई सारी चीज़ इंपॉर्टेंट है जो कि इस टॉपिक में था। कब्ज़ में कुछ और पॉइंट है, आगे लिखा है कि जब कोई शख्स दिमागी मशाकिल में रहता है, जब कोई शख्स दिमागी मशाकिल में रहता है तो दिमाग की तरफ खून ज़्यादा जाता है और आलत हाज़मा की तरफ तवज्जो कम हो जाती है और आखिरकार कब्ज़ होता है। ऐसा अक्सर मुसन्निफ़ीन, मुफक्किरीन, मुसव्विरीन वगैरह में देखा जाता है। यानी ऐसे लोग जो दिमागी काम ज़्यादा लेते हैं, पढ़ने में मशगूल है। मुसन्निफ़ीन मतलब जो किताबें लिखते हैं, मुफक्किरीन जो फ़िक्र तजस्सुस में रहते हैं, मुसव्विरीन जो जो तसव्वुरात तख़य्युलात में रहते हैं, वो जो कुछ बनाने का काम करते हैं, है ना, नई नई चीज़ें इन्वेंट करते हैं। ऐसे लोग जो है दिमाग का काम ज़्यादा लेते हैं और दिमाग का काम लेगा तो ब्लड का सर्कुलेशन दिमाग में ज़्यादा रहेगा, ठीक है, और हज़म की तरफ से उसका जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो दिमाग की तरफ ज़्यादा चला जाएगा। इसलिए कहा है ना, खाने के फ़ौरन बाद पढ़ने के लिए मत बैठो, ठीक है, क्योंकि खाने के फ़ौरन बाद ब्लड का सर्कुलेशन कहाँ पे, पेट की तरफ ज़्यादा है, दिमाग की तरफ थोड़ा सा कम है। कम का मतलब ख़त्म नहीं है लेकिन कम है, ठीक है। उसको जितना ग्लूकोज चाहिए काम चलाने के लिए उतना चलता है, बट फंक्शन करने के लिए जितना चाहिए वो कंपेरेटिवली ज़्यादा होता है। इसलिए कहा गया कि खाने के फ़ौरन बाद नहीं पढ़ना चाहिए, ठीक है, चूँकि ब्लड का ग्लूकोज लेवल बढ़ जाए, इसका काम थोड़ा कम हो जाए, तब आप इस्तेमाल कीजिए। आगे लिखा है कब्ज़ की वजह से जिगर के फल मुतासिर हो जाते हैं और जिसमें सुलकिनिया पैदा हो जाता है। ज़ाहिर बात है, कब्ज़ हुआ तो क्या हुआ, ये मान लिया कि आपका जीआईटी है, ये आपका लीवर है, ठीक है, यहाँ पे इसको पास होना था, पास नहीं हुआ और ये जमा होते होते जमा होता जा रहा है, ठीक, फुलाद, यानी फुलाद जो है ऊपर से नीचे जा नहीं रहा, ठीक से रुक रहा है, ठीक है। ऐसी सूरत में ये जो लीवर को सर्कुलेशन जाता है ये मुतासिर होगा, ठीक है, और ये मुतासिर होगा तो फिर जिगर मुतासिर होगा। जब जिगर मुतासिर होगा तो जिगर जो है बहुत सारी चीज़ें बनाने का काम करता है, तो इसकी वजह से लिख रहा है कि सुलकुनिया होता है। तो अगर सवाल ये पूछे कि सुलकुनिया का एक सबब क्या है, ऑप्शन दे दे कब्ज़, तो कहाँ जाएगा ध्यान आपका? जाना चाहिए कि कब्ज़ की वजह से सुलकुनिया होगा, ऐसा लिखा है। बेसिकली कब्ज़ से डायरेक्ट सुलकुनिया नहीं होता, बल्कि कब्ज़ से लीवर मुतासिर होता है और लीवर के मुतासिर होने से सुलकुनिया होता है। और सुलकुनिया क्या है? हाँ हाँ, एनीमिया है। सुलकुनिया क्या है? एनीमिया है। आगे लिखा है दायमी कब्ज़ में तेज़ और कभी मुसिलात का इस्तेमाल ममनू है। ये सवाल पूछा हुआ है, सवाल पीजी में पूछा हुआ है। दायमी कब्ज़ में क्या लिखा है? तेज़ और मुसिल कभी देना, तेज़ और कभी मुसिल, तेज़ और कभी मुसिल का इस्तेमाल ममनू है। ये लाइन याद रखिएगा, ममनू है। कहीं कहीं पे लिखता है कि तेज़ और कभी मुसिलात का इस्तेमाल ऑप्शन छोड़ देगा, ममनू है या आ, मतलब कि लाजिम है, जायज़ है या नाजायज़ है, इस तरह से ऑप्शन छोड़ देगा। ठीक है, तो आपको ये लाइन याद रखना है, जो लिखा है हमको उस पर फोकस करना है। क्या लिखा है कि ममनू है, उसमें कभी और तेज़ मुसिल नहीं देना चाहिए, बल्कि क्या देना चाहिए? हल्के मुलय्यनात और रोगनियात। हल्के मुलय्यनात, हल्का मुलय्यनात में कौन कौन से? गुलकंद बड़ा अच्छा है, हल्के मुलय्यनात हैं। अमूमन जो दायमी कब्ज़ कर लेकर के आता है मरीज़, तो उसको हम लोग क्या कर देते हैं, रोगन बादाम शीरी दे देते हैं। जब रोगन बादाम शीरी इस्तेमाल करो, दूध में डाल करके पिलाना है तो रोगन इस्तेमाल कराइए या गुलकंद दे दीजिए, ठीक है। लेकिन कभी मुसिल नहीं देना चाहिए, कभी मुसिल से नुकसान होने के लिए बताया गया, नुकसान होता है। आर्जी और इत्तेफाकी कब्ज़ में ख़ासकर जबकि ये शदीद हो, तेज़ और कभी मुसिल की इजाज़त है। मतलब कि रोज़ाना नहीं होता, आज हो गया बहुत तेज, आज मतलब Constipation हो गया या दो दिन से नहीं हो रहा पहली बार, तब ऐसी सूरत में तेज़ और कभी मुसिल दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये लाइन भी इंपॉर्टेंट है कि भाई दायमी में हम नहीं देते कभी मुसिल, लेकिन जो आर्जी सबब है, आर्जी कब्ज़ है, उसमें जो है हमको कभी मुसिल इस्तेमाल करने की इजाज़त दी गई है, ठीक है। गेहूँ में चावल की बनिस्बत निशास्ता की मिकदार कम है, इसलिए चावल मशहूर काबिज़ है, ठीक है। ये लाइन अमूमन हम लोग मतलब कि सुनते थे कि चावल मत खाओ, इससे कब्ज़ पैदा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन पहली बार किताबों में अगर कहीं पे देखा मैंने तो शरद बाब में देखा है कि चावल से कब्ज़ पैदा होता है, और उसने वजह बताई है कि गेहूँ में चावल की बनिस्बत निशास्ता कम है, ठीक है, और निशास्ता बेसिकली कार्बोहाइड्रेट को कहते हैं, ठीक है, इसलिए चावल को मशहूर, और उसी वजह से इसको लिखा है कि चावल मशहूर काबिज़ है। तो एसर्शन रीज़न में ये सवाल पूछा जाता है कि चावल से कब्ज़ पैदा होता है, दूसरा रीज़न दे सकता है कि उसमें निशास्ता कम है, इस वजह से ऐसा होता है। तो ये सवाल यहाँ पर एसर्शन रीज़न से भी बन सकता है।
इसका मतलब जो आ, मतलब बुज़ुर्ग लोग कहते थे कि भाई कब्ज़ चावल से कब्ज़ होता है, ये सही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये कब्ज़ का टॉपिक ख़त्म हो गया।